हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा दसवीं, जिसका विषय है मेरे पास गणित, इसकी वर्कशीट नंबर 44 कराऊँगी, ठीक है? इसकी डेट हमारे पास क्या है? 14 October 2020। आज की वर्कशीट का टॉपिक क्या है हमारे पास? स्पर्श रेखा के गुण। हम पिछली दो वर्कशीट से स्पर्श रेखा सीख रहे हैं, ठीक है ना? तो आज उसके बारे में थोड़ा और जानते हैं और इसकी आज कुछ प्रमेय भी हमें दे रखे हैं इसमें, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है? चलिए, पहले तो यहाँ पर लिखा है याद कीजिए और बताइए। चलिए देखते हैं क्या हमको यहाँ पर बताना है। फर्स्ट में आपसे कह रहा है समकोण त्रिभुज एबीसी। आपके पास एक समकोण त्रिभुज है एबीसी, जिसमें एसी जो है वो लंब है बीसी पे। तो पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार आपको ये जो दो डैश दे रखे हैं ये भरने हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करूं, एक समकोण त्रिभुज बना लेती हूँ, ठीक है। एसी बीसी पे लंब है तो इसका मतलब ये बीसी होगा मेरा आधार, ठीक है, और ये मेरा एसी हो गया, हो गया ना ये लंब। लंब मतलब यहाँ पर ये समकोण कोण बना रहा है, तब मैं इसको इससे जोड़ देती हूँ तो ये बन गया मेरा समकोण त्रिभुज। अब देखो आपको पता है ये आपका एच होता है, ये आपका पी होता है और ये आपका बी होता है, ठीक है ना। तो पाइथागोरस प्रमेय मुझे क्या बोलती है, एच का स्क्वायर, इसका मतलब ए बी का स्क्वायर, ठीक है, किसके बराबर होता है, पी के स्क्वायर के और बी के स्क्वायर के। तो देखो बी का स्क्वायर तो आपको पहले से ही दे रखा है, अब हम क्या लिख दें यहाँ पर, बी का स्क्वायर हम, पी का स्क्वायर हम यहाँ लिख देते हैं, ठीक है ना। तो हो गई हमारी पाइथागोरस प्रमेय पूरी, ठीक है। चलिए दूसरा देखते हैं। दूसरे में आपसे कह रहा है संकेंद्रीय वृत्तों के डैश समान होते हैं। अब सबसे पहली बात, ये वृत्त होता कौन सा है, संकेंद्रीय वृत्त कौन सा वृत्त होता है? देखो संकेंद्रीय वृत्त वो वृत्त होता है जिसके केंद्र एक जैसे होते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर दो वृत्त बनाए और इन दोनों का केंद्र ये है, ठीक है ना, तो उसको बोलते हैं संकेंद्रीय वृत्त, ठीक है। तो अब आप इसको भूलिएगा मत, क्योंकि इससे ही रिलेटेड एक क्वेश्चन इसी वर्कशीट में आपको अभी आगे मिलने वाला है, ठीक है। तो संकेंद्रीय वृत्त कौन सा होता है, जिसके केंद्र एक जैसे होते हैं। तो यहाँ पर क्या आएगा, क्या समान होते हैं, केंद्र, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं केंद्र, ठीक है। चलिए अब आपसे तीसरे में कह रहा है चतुर्भुज के आंतरिक कोणों का योग डैश होता है। चतुर्भुज मतलब ये, यही तो जिसकी चार भुजाएँ होती है, तो इसके सारे जो कोने अगर मैं मिला दूं तो इनका योग होता कितना है, इनका योग होता है 360 डिग्री, ठीक है। तो चलिए याद कीजिए और बताइए तो हो गया। अब हम आते हैं अपने प्रमेय पे, ठीक है। पहली प्रमेय हमको क्या कहती है, वृत्त से किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या पर लंब होती है। देखो ये आकृति आपको खुद बनानी है, ठीक है ना? जब पेपर में आपके पास ये प्रमेय आएगी ना तो सिर्फ प्रमेय लिखी हुई आएगी, बाकी कुछ नहीं आएगा। आपको आकृति भी बनानी है, क्या दिया है, क्या सिद्ध करना है, रचना क्या है और आपने कहाँ से अपना उत्तर शुरू किया, सब आपको खुद से लिखना है। ठीक है, तो चलिए समझते हैं। आपसे कह रहा है वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा, तो सबसे पहले आप एक वृत्त बनाओगे, ठीक है, उसके बाद उसकी एक स्पर्श रेखा बनाओगे। अब उसमें बिंदु कह रहा है तो ये बिंदु मैंने P बना दी, ठीक है ना। इससे कह रहा है आगे स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या, तो अब स्पर्श बिंदु तो यही है, यही थी ना स्पर्श बिंदु जो हमारे वृत्त पे और स्पर्श रेखा पे उभयनिष्ठ होती है, हम उसको ही तो स्पर्श बिंदु कहते थे, ठीक है। तो इससे जो त्रिज्या जा रही है, तो ये जा रही ओपी, ये तो मेरी त्रिज्या है, तो ये कह रहा है कि वो उस पर लंब होती है। इसका मतलब मुझे क्या सिद्ध करना है कि जो मेरी ओपी है वो लंब है किस पे, एक्स वाई पे, ये मुझे सिद्ध करना है। तो देखिए यही लिखा है ओपी एक्स वाई पे लंब है, ठीक है ना। क्या क्या दिया हुआ है, केंद्र ओ वाला एक वृत्त और बिंदु P पर स्पर्श रेखा एक्स वाई, ये आपको दे रखा है, ठीक है। अब देखो मैंने क्या किया, खुद से मैंने एक बिंदु ले ली एक्स वाई पर, एक्स वाई मेरी यहाँ पर स्पर्श रेखा है, ठीक है। बिल्कुल ध्यान से समझना थ्योरम को, आज की वर्कशीट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। थोड़ी लंबी जरूर है आज की वर्कशीट क्योंकि इसमें प्रमेय भी है, एग्जाम्पल्स जो आपके उदाहरण होते हैं वो भी हैं और खुद से करने वाले प्रश्न भी है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट वर्कशीट है। ये मेरे पास स्पर्श रेखा है, तो मैंने इस स्पर्श रेखा पे ना एक बिंदु खुद से ले ली क्यू, ठीक है, और उसको क्या किया, केंद्र से जोड़ दिया, ठीक है ना। ये याद रखना, मैंने ये जो क्यू लिया है ये वृत्त से बाहर लिया है। अगर मैं इसको वृत्त के अंदर लेती तो क्या ये मेरी स्पर्श रेखा होती? क्यू मुझे स्पर्श एक जो ये एक्स वाई है इसी पे लेना है। तो देखो मैं यहाँ पर आपके पास एक और वृत्त बनाती हूँ। अब वो हमसे कह रहा है अगर मैं इस क्यू को कहीं अंदर लूं तो अंदर तो मेरी ये रेखा है, मान लो यहाँ मैंने क्यू ले लिया, तो क्या ये मेरी स्पर्श रेखा है? बिल्कुल नहीं, ये मेरी छेदक रेखा है। स्पर्श रेखा हमेशा वृत्त के बाहर बनती है, अंदर कभी भी नहीं बनती। आपको याद है हमने अपनी पिछली वर्कशीट में तीन स्थिति की थी जिसमें एक में बिंदु अंदर था तो आप उससे स्पर्श रेखा नहीं बना सकते थे, और दूसरी स्थिति में वो बिंदु वृत्त के ऊपर था तो आप एक स्पर्श रेखा बना सकते थे, और तीसरी स्थिति में वो बिंदु जो है वो वृत्त के बाहर था तो आप दो स्पर्श रेखा बना सकते थे जिनकी दोनों की जो लंबाई है वो बराबर होती है। याद आया आपको, हमने ये worksheet 43 में समझा था, ठीक है, इसलिए मैंने आपको एक बार दोबारा याद दिला दिया। तो वो आपसे यहाँ पर देखो यही कह रहा है बिंदु Q वृत्त के बाहर होगा, बिल्कुल बाहर होगा क्योंकि हमारी स्पर्श रेखा ही वृत्त के बाहर होती है। क्योंकि यदि Q वृत्त के अंदर होगा तो PQ छेदक रेखा बन जाएगी, तो वो जो है छेदक रेखा बन जाएगी हमारी, ठीक है। अतः OQ वृत्त की त्रिज्या पी ओ पी से बड़ा होगा। अब आप खुद देखो, अगर मैं आपसे बोलूं ओ पी और ओ क्यू, आप बताओ इन दोनों में से कौन सा बड़ा है? तो वैसे तो देख के आप कहोगे ओ क्यू ही बड़ा है, देखने में तो ओ क्यू बड़ा लग रहा है, लेकिन देखने से कुछ नहीं होगा, यहाँ पर देखने वाली बात नहीं है। आप कुछ भी कर लो, जब भी आप एक बिंदु को इस वृत्त से बाहर लोगे तो वो हमेशा इससे बड़ा ही होगा। ओ पी, ठीक है, और ओ क्यू बड़ा होगा। आप इसको, इसको क्यू को यहाँ ले लो, अब जोड़ दो इसको, चलो अब भी तो ये बड़ा है। तो जब तक आप क्यू को वृत्त के बाहर ले रहे हो, ठीक है, और उसको केंद्र से जोड़ रहे हो, तो जो त्रिज्या है वो हमेशा छोटी होगी और जो बिंदु से आपने केंद्र को जोड़ा है वो हमेशा बड़ा होगा, हमेशा, ठीक है, क्योंकि ऐसा बिंदु P के अलावा एक्स वाई की सभी बिंदु बिंदुओं के लिए, कहीं भी ले लो बिंदु, यहाँ लो, यहाँ पर लो, यहाँ पर, कहीं पर भी, सिर्फ एक P पे छोड़ के, ठीक है, कहीं पर भी ले लो, हर जगह वो जो है आपके त्रिज्या से बड़ा ही होगा, ठीक है। तो जब वो बड़ा है तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो OP है ये मेरी, ये एक्स वाई पर लंब है, ठीक है ना, तो ये लंबी तो होगी जब ये मेरा H बन गया, ये तो मेरा फिर, और ये मेरा आधार है, ये मेरा कर्ण बन गया, और ये क्या बन गया, मेरा आधार बन गया। तो फिर ये तीसरी चीज क्या बची, ये मेरे पास लंब भी तो बचा, बचा नहीं बचा, तो ये इसका मतलब ये मेरा लंब होगा, और यहाँ पर क्या बनेगा, ये इसको काटता हुआ जैसे जा रहा है तो ये यहाँ पर समकोण बनाएगा, ठीक है। तो इससे क्या सिद्ध होता है, पहली प्रमेय से हमारे को ये सिद्ध होता है कि एक स्पर्श रेखा से, ठीक है, जो त्रिज्या जाती है उस स्पर्श बिंदु से, उस स्पर्श रेखा की जो स्पर्श बिंदु होती है उससे जो त्रिज्या जाती है वो हमेशा लंब होती है। और ये प्रमेय आपको आगे के कई क्वेश्चनों में मिलेगी, तो आपको ये प्रमेय बहुत अच्छे से याद होनी चाहिए। और याद क्या, आप समझ के करोगे तो आप खुद से कर सकते हो, बस आपको ये सारी चीजें लिखनी है, ठीक है। लैंग्वेज तो आप अपनी भी लिख सकते हो, सेम यही नहीं लिखनी है आपको, जैसे जैसे आपने किया है वैसे वैसे आप लिखते रहो, ठीक है ना। तो आपको पहली प्रमेय अच्छे से समझ आई। चलिए अब हम देखते हैं दूसरी प्रमेय, एक और है हमारे पास यहाँ पर। इसको शुरू करने से पहले ना मैं आपको एक चीज याद दिलाना चाहूंगी, वो क्या, हमने अपनी पिछली वाली वर्कशीट में ये किया था, अगर हमारे पास एक वृत्त हो और उसके बाहर एक बिंदु हो, ठीक है, एक वृत्त मैं यहाँ बना रही हूँ, देखो इसके बाहर एक बिंदु हो और इससे दो स्पर्श रेखा जा रही हो, आपको कुछ याद आ रहा होगा, स्थिति तीन में किया था। तो जो ये दोनों स्पर्श रेखा होती हैं, इनकी जो लंबाई होती है वो दोनों की ही बराबर होती है। हमने ये किया था पी ए जो है वो पी बी के बराबर होगा, किया था ना हमने ये, आपको याद आ रहा है। यहाँ पर अब आपको वो सिद्ध करना है इस प्रमेय में, ठीक है। वहां तो हमने लिख दिया था ऐसे ही कि पी ए बराबर पी बी होगा, लेकिन कैसे होगा वो भी तो हमें पता होना चाहिए। तो ये वो प्रमेय है, ठीक है। तो वही चीज है, बाहर बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाई बराबर होती है। तो आपको जो स्पर्श रेखाएं खींची गई हैं उनकी लंबाई बराबर होती है, ये आपको इस प्रमेय में सिद्ध करना है, ठीक है। चलिए देखिए क्या दिया है हमको, केंद्र ओ वाला एक वृत्त, वृत्त के बाहर एक बिंदु P, ये रे वो P, इससे हमने क्या की, दो स्पर्श रेखा बना ली, PA और PB। फिर मैं बोलूंगी आपको सिर्फ प्रमेय लिखी हुई आएगी, ये सब कुछ आपको खुद से लिखना है, आकृति भी आपको खुद से बनानी है, ठीक है ना। तो बहुत अच्छे से इनको करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों ही, पहली भी और दूसरी प्रमेय भी, ठीक है। चलिए सिद्ध क्या करना है कि PA है जो वो PB के बराबर है, ये तो मुझे सिद्ध करना है, ठीक है। अब देखो मैंने क्या किया है, यहाँ पर जो मेरा केंद्र था ना O, उससे मैंने OA और OB बना दिया और OP बना दिया। अब आपको एक चीज तो पता है कि जो ये है, ये वाला जो कोण है ये 90 डिग्री का होगा और ये वाला भी 90 डिग्री का होगा। ऐसा क्यों? अभी तो हम अपनी प्रमेय एक में करके आए हैं, करके आए हैं ना कि जो त्रिज्या जाती है स्पर्श बिंदु पे वो क्या होती है, लंब होती है। तो इसका मतलब ये समकोण कोण है, ये भी समकोण कोण है। उसी तरीके से OA जो है वो किस पे लंब है, PA पे, और OB, OA किस पे लंब है, PA पे, और OB किस पे लंब है, PB पे। तो इसका मतलब ये दोनों समकोण कोण है मेरे, ठीक है ना। वही चीज आपके पास यहाँ पर लिखी हुई है, सेम चीज लिखी है जो मैंने आपको समझाई है, ठीक है। चलिए, पर मेरे को ये सब कुछ नहीं चाहिए, मुझको तो सिर्फ ये चाहिए कि PA जो है वो PB के बराबर हो। अब पता है मैं क्या करती हूँ, इन दोनों त्रिभुज को, कौन से दो त्रिभुज, एक त्रिभुज मैंने यहाँ पर ले रही हूँ मैं OAP और एक त्रिभुज मैं यहाँ पर ले रही हूँ OBP। दो त्रिभुज आपको दिख रहे हैं इस आकृति में, इन दोनों को मैं सर्वांगसम सिद्ध कर देती हूँ। अगर ये दोनों सर्वांगसम होंगे तो इसका मतलब इसकी सारी भुजाएं बराबर होंगी आपस में, होंगी नहीं होंगी? तो चलिए देखते हैं। अब सर्वांग समता के लिए मेरे को तीन चीजें चाहिए होती हैं, ठीक है। आपको कसौटी याद है, हमने S S S A S A R H S, ठीक है, ये सारी कसौटियां की थी, ये हमने एक वर्कशीट में की थी, याद है आपको? तो हम यहाँ पर वही सर्वांग समता लगा रहे हैं, ठीक है ना। तो देखो इन दोनों त्रिभुज में एक चीज तो मुझे पता चल रही है कि जो मेरे पास OP है दोनों ही त्रिभुज में है वो मेरी उभयनिष्ठ है, ठीक है। दूसरी चीज OA जो है वो OB के बराबर होगी। ऐसा क्यों? क्योंकि ये दोनों ही वृत्त की त्रिज्या हैं और वृत्त की सारी त्रिज्याएं जो हैं वो बराबर होती हैं, तो OA is equals to OB, एक ही वृत्त की त्रिज्याएं, ठीक है ना। चलो एक चीज रह गई, एक चीज क्या रह गई आपके पास, कुछ नहीं रहा। ये दोनों समकोण कोण है, हमने अभी तो सिद्ध किया था ऊपर, किया नहीं था? तो एंगल कोण OAP किसके बराबर होगा, कोण OBP के।
समकोण लिख देना आप। मिल गई आपको तीनों चीजें। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये दोनों त्रिभुज जो हैं वो सर्वांग समता हैं। और कौन सी कसौटी से? आर एच एस, क्योंकि इसमें एक 90 डिग्री का कोण है, तो आर एच एस से ये सर्वांग समता है। अब जब ये सर्वांग सम है तो इसका मतलब पी ए किसके बराबर होगी? पी बी के बराबर होगी। और क्या लिखोगे आप यहाँ? सी पी सी टी, ठीक है ना। तो ये आपका सिद्ध हो गया, आपको यही तो सिद्ध करना था, ठीक है। तो ये थी हमारे पास प्रमेय दो। दो प्रमेय की हमने दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे इससे जो भी क्वेश्चंस होंगे इन दोनों प्रमेय पे ही बेस्ड है, ठीक है। चलिए अब हम अपना प्रश्न देखते हैं। ये हमको उदाहरण दे रखा है, ठीक है ना, ये रहा। चलो देखते हैं क्या उदाहरण है हमारे पास। यदि टीपी केंद्र ओ वाले किसी वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएँ इस प्रकार है कि पी ओ क्यू, कोण पी ओ क्यू दे रखा है 110, तो कोण पी टी क्यू ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखो ये सब आपको लिखना ही है, क्या दिया हुआ है आपको, क्या सिद्ध करना है, सब लिखना है। मैं आपको आकृति से समझाती हूँ कि इसको कैसे करना है, ठीक है। उसके बाद ये पढ़ तो आप भी सकते हो, पढ़ के लिख सकते हो, मेन है आपको समझ आना चाहिए, ठीक है ना। देखो आपको यहाँ पर एक कोण दे रखा है, कौन सा कोण आपको दे रखा है? पी ओ क्यू आपको दे रखा है 110, ठीक है। आपको कोण निकालना कौन सा है? आपको पी टी क्यू ये आपको निकालना है, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखो एक कोण तो ये बन रहा है, मैं ये शेड करती जा रही हूँ जो आपको समझा रही हूँ। एक कोण आपके पास ये बन रहा है, ठीक है, एक कोण आपके पास ये बन रहा है और एक कोण आपके पास ये बन रहा है। इससे आपको ये तो पता चल गया कि जो आपका पी ओ क्यू टी है वो आपका क्या है, एक चतुर्भुज है। इतना तो आपको पता ही चल गया कि ये आपका एक चतुर्भुज है, ठीक है ना। और चतुर्भुज का अभी हमने किया था, उसके जितने भी कोण होते हैं उनका योग क्या होता है, उनका योग होता है हमारे पास 360, होता ही नहीं होता। तो अगर मुझे इसमें से तीन कोण भी मिल जाए ना तो मैं चौथा कोण बहुत ही आसानी से निकाल सकती हूँ, निकाल सकती हूँ ना। देखो ये कोण तो मुझे क्वेश्चन में ही बोला गया है कि निकालना है, तो इसको तो मैं किसी भी तरीके से नहीं ढूंढ सकती अभी, आखिरी में ही निकल के आने वाला है ये। अब आ जाते हैं हम इस वाले कोण पे, आप आकृति में देखो तो ये जो है ओ क्यू ये तो लंब है किस पे, टी क्यू पे। और अभी हम करके आए हैं कि जो हमारी त्रिज्या किस पे, स्पर्श बिंदु पे होती है वो लंब होती है, तो इसका मतलब ओ क्यू तो मेरा लंब है, तो इसका मतलब ये मेरा 90 डिग्री का कोण है, लंब है तो 90 डिग्री का ही कोण बना रहा होगा। अब उसी तरीके से अगर मैं इसे देखूँ पी ओ को, तो ये भी तो मेरा लंब है, किस पे, पी टी पे।
ये मेरी स्पर्श रेखा, ये मेरी स्पर्श बिंदु पी और ये मेरी त्रिज्या, तो इसका मतलब ये भी मेरा 90 डिग्री है। तो अभी मैंने आपसे बोला अगर मुझे तीन कोण मिल जाए तो मैं चौथे वाला कोण तो बहुत ही आसानी से निकाल सकती हूँ। तो अब मैं निकाल सकती हूँ चौथे वाला कोण, बिल्कुल निकाल सकती हूँ। One one zero plus ninety plus ninety और प्लस ये वाला तो मुझे पता ही नहीं है, पी टी क्यू किसके बराबर होगा, 360 के, ठीक है। तो जब आप इन तीनों को जोड़ोगे तो 270 आएगा और ये पी टी क्यू आपने ऐसे ही लिख रखा है, ठीक है ना। यहाँ से आपका पी टी क्यू निकल के आ गया, कितना आया 360 में से आप 270 को माइनस कर दो तो कितना आएगा आपका 70 डिग्री। तो लो आपको यही तो निकालना था। आपको समझ में आया क्वेश्चन हमने कैसे किया। अब आपको लिखना कैसे है, कॉपी में लिखना आपको सेम ऐसी है जैसे आपको ये उदाहरण दे रखा है करके। मैंने सिर्फ ये सब कुछ आपको समझाने के लिए लिखा है, ठीक है। तो सब कुछ लिखोगे, ओपी व ओक्यू वृत्त की त्रिज्या है, पीटी व टीक्यू स्पर्श रेखा है, इसलिए देखो वही चीजें लिखी है जो मैंने लिखी है, तो मैंने आपको समझाने के लिए ये सारी चीजें लिखी हैं, ठीक है ना। तो आप ये सब चीज ऐसी लिखोगे, आपका उत्तर यही आने वाला है। अब आप इसको पढ़ना, पढ़ने के बाद आपको पता चलेगा जितना मैंने आपको यहाँ पर समझाया है वही सब चीजें यहाँ पर लिखी गई हैं, ठीक है। चलिए अब दूसरा उदाहरण देखें हम। दूसरा उदाहरण है मेरे पास चित्र में, मतलब ये रहा चित्र आपको बना के दिया है, आपको नहीं बनाना है, क्वेश्चन में आपके पास बनाएगा। ए बी एक वृत्त की जीवा है, मतलब ए बी मतलब ये वाली, ये मुझे एक जीवा दे रखी है, ठीक है। और ओ ए सी उस, उसका ऐसा व्यास है, ओ ए सी ये मेरे को व्यास दे रखा है कि एंगल ए सी बी, कोण ए सी बी मुझे 50 एक दे रखा है, ये मुझे आकृति में दिख भी रहा है कि मेरे को यहाँ 50 दिया है। यदि ए टी ए पर वृत्त की स्पर्श रेखा हो, अच्छा जो ये ए टी है ये मेरे पास क्या है, ये मेरे पास स्पर्श रेखा है, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये मेरे पास स्पर्श बिंदु है, है नहीं है स्पर्श बिंदु। तो मैंने सब चीजें पहले ही लिख ली, ठीक है। तो क्या करना है हमें, बी ए टी कोण, B A T, B A T ये वाला, ये वाला छोटा सा, देखो मैंने यहाँ पर इसको शेड कर दिया है ताकि आपको पता चल जाए हमें क्या निकालना है, ये आपको निकालना है, ठीक है। पहले समझते हैं कि इसको करेंगे कैसे, क्योंकि लिखने वाली बात है तो आप कॉपी में यहाँ से देख के भी लिख सकती हो। मेन है आपको ये समझ आना चाहिए इसके अंदर क्या किया गया है, ठीक है, क्योंकि ये सारे ही क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको यहाँ समझा रही हूँ। लिख आप अपनी कॉपी में यहाँ से देख के लेना, ठीक है ना। देखो आपको यहाँ पर स्पर्श बिंदु दे रखी है, इसका मतलब ये तो लंब है, है नहीं है, क्योंकि अभी हमने अपने प्रमेय एक में क्या किया है कि जो हमारी स्पर्श रेखा होती है उस पे जो स्पर्श बिंदु होती है तो त्रिज्या उस पे लंब होती है, तो इसका मतलब ये तो 90 डिग्री की है।
लेकिन मुझे तो सिर्फ ये अंदर वाला निकालना है, छोटा सा। तो अगर मुझको ये निकल जाए, ये वाला कोण, तो मैं क्या करूंगी, नब्बे में से ना इसको माइनस कर दूंगी तो मेरा ये आ जाएगा, क्योंकि ये पूरा तो मेरे पास नब्बे है। पर ये कैसे निकालूं, ये निकालना ही तो है मेन। अगर मुझको ये वाला कोण मिल जाए तो मैं ये त्रिभुज, कौन सा त्रिभुज है ये मेरे पास, ए बी सी, क्या मैं इस त्रिभुज में ये लिख सकती हूँ ना फिर कि जो मेरा ए है और जो मेरा बी है कोण और जो सी है, इन तीनों का योग 180 होगा। क्यों? क्योंकि त्रिभुज के तीनों योगों का कोण, तीन सॉरी त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है। लेकिन मुझको सी तो यहाँ पर पता है, बी नहीं पता, ए तो खैर नहीं पता, बी नहीं पता, बस बी और पता चल जाए, ठीक है ना। तो देखो बी कैसे पता चलेगा, जो ये आपका बी है ना ये 90 डिग्री का है। क्यों? क्योंकि व्यास जो है वो वृत्त में 90 डिग्री का कोण बनाता है, तो ये आपका व्यास ही तो है ओ ए सी, तो ये इसके सामने वाला है ना, तो ये 90 डिग्री का कोण बनाता है, ठीक है। तो चलो आपको ये भी पता चल गया, अब तो बहुत आसान हो गया ये क्वेश्चन। तो आप क्या करने वाले हो, अब इसमें से इन सबको माइनस करने वाले हो, ठीक है ना। तो लो आपका ए आ गया यहाँ से, ए कोण, ये कोण ये वाला आया है 40, ये वाला, और आपको पूरा कोण दे रखा था, कितना है आपके पास पूरा कोण, ये पूरा कोण, ठीक है ना। तो ये पूरा कोण क्या लिखूं, ओ ए टी, ये आपको 90 दे रखा है। तो बस अब तो आप बहुत आसानी से बी ए टी निकाल सकते हो। क्या करोगे, 90 में से इस 40 को माइनस कर दो, 50 आ गया आपके पास। और हमने पहले ही बोला था कि अगर हमारे को ये वाला मिल गया तो हम इस 90 में से इसको माइनस कर देंगे और हमारे पास आ जाएगा बी ए टी, और वही हमको यहाँ निकालना है, ठीक है ना। तो वही इन्होंने यहाँ पर निकाल रखा है। तो लिखना कैसे है, जैसे इन्होंने लिखा है सेम वही, जो प्रमेय आपने यूज की, यूज की ना आपने एक प्रमेय, कौन सी आपने इस्तेमाल की कि ये 90 डिग्री का है त्रिज्या वाला है ना, वो त्रिज्या उस पे स्पर्श रेखा पे लंब होती है, तो वो भी आप लिखोगे। हर चीज लिख के आनी है, एक एक चीज के नंबर है, मार्किंग स्कीम के अकॉर्डिंग ही अब आपको नंबर मिलने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि आपके पास जो है मार्किंग स्कीम आ चुकी है, ठीक है। hindi medium वालों की नहीं है अभी, शायद इंग्लिश मीडियम वालों की है, पर कोई दिक्कत नहीं है, hindi medium वालों की भी सेम मार्किंग स्कीम होगी, चेकिंग तो एक जैसी होगी, ठीक है ना। चलिए आप देखते हैं उदाहरण 3, फिर वही मैं आपको यहाँ से उदाहरण समझाऊंगी, लिखना कैसे आपको इसी तरीके से लिखना है, ठीक है। मेन है आपको समझ आना चाहिए। चलो, एक वृत्त के परिगत एक चतुर्भुज खींचा गया है। अच्छा देखो, अब आपके पास एक वृत्त तो है ही, आपने क्या किया उसके आसपास ना एक चतुर्भुज खींच दिया है। ये रहा, आकृति में देख लो, ये आकृति आपको खुद से बनानी है, ठीक है। आकृति ये रही, ठीक है, खुद बनाओगे आप इसको कॉपी में जहां पर भी ये करोगे। आपको सिद्ध क्या करना है, A D plus B C किसके बराबर है, C D plus A B के, ठीक है, ये आपको सिद्ध करना है। तो देखो आप इसको सिद्ध कैसे करोगे। सबसे पहली बात, ये जो मेरी आकृति बनी हुई है इसमें ये मेरा वृत्त है, ठीक है। अब अगर मैं आपसे इस साइड आ जाओ, आप सिर्फ आकृति में देखो, हम इसी से ही पूरा समझ लेंगे, बहुत आसान प्रश्न है आपका ये। देखो ये जो डी पॉइंट है ये आपको पता है आकृति के बाहर है, इसके किसके वृत्त के बाहर है, ये भी वृत्त के बाहर है, ये भी वृत्त के बाहर है और ये भी वृत्त के बाहर है, चारों वृत्त के बाहर है। तो जो ये वृत्त से टच होके जा रही है दो को, दो रेखाएं, ये मेरी स्पर्श रेखा है, है नहीं है स्पर्श रेखा? कौन कौन सी? डी आर, ठीक है, और कौन सी बात करूं मैं, डी एस, ठीक है। तो इसका मतलब ये दोनों रेखाएं तो मेरी बराबर होंगी। क्यों बराबर होंगी? अभी तो हमने एक प्रमेय किया है, प्रमेय दो, कि वृत्त के बाहर जो भी बिंदु होती है उससे जो दो स्पर्श रेखाएं बनती हैं उनकी लंबाई जो है वो बराबर होती है। की थी ना हमने, देखो यहाँ पर आ गई ना वही, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आपकी प्रमेय है। उसी तरीके से फिर आप सोचोगे तो ये सी भी तो इस वृत्त के बाहर है, फिर तो मेरी जो सी आर है वो मेरी सी क्यू होनी चाहिए, तो बिल्कुल ये दोनों भी तो मेरी स्पर्श रेखा है, ठीक है। फिर आप सोचोगे ऐसे तो हम बी में भी लगा सकते हैं, तो बी में भी लगा देते हैं, चलो। तो फिर इसका मतलब क्या हुआ आपका, जब आप इसको बी में लगाओगे तो, तो जो आपकी बी पी है वो बी क्यू के बराबर है, ठीक है, नहीं ठीक है। अब क्या करें, अब क्या रह गया आपके पास, एक ए रह गया है। जब ये तीनों वृत्त के बाहर हैं और ये तीनों स्पर्श रेखाएं, तो फिर ये भी स्पर्श रेखा है, इसका मतलब आपकी ए पी जो है वो भी ए एस के बराबर है, ठीक है, नहीं ठीक है। अब हमको तो सीधी ये करना है, तो आप क्या करो, इन सबको जोड़ दो और इन सबको जोड़ दो, ठीक है ना, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को आप जमा कर दो। तो चलो देखते हैं जमा कैसे करेंगे। तो D R plus C R plus B P plus A P किसके बराबर होगा, D S plus C Q plus B P plus A S के, ठीक है ना। अब आप देखो, अगर आप डी आर के साथ इस सी आर को जोड़ दोगे तो ये तो आपका डी सी बन गया, और इस बी पी के साथ ए पी को जोड़ दोगे तो ये आपका क्या बन गया, ए बी बन गया, बन गया नहीं बन गया। उसी तरीके से इस डी एस के साथ इस एस ए को जोड़ दोगे, डी एस के साथ किसको जोड़ोगे, एस ए, ये वाले के साथ, इस वाले के साथ, इस वाले को, बिंदु लगा रही हूं मैं, ठीक है। तो आपका क्या बन जाएगा, ए डी बन जाएगा। लास्ट सी क्यू को बी क्यू से जोड़ोगे तो क्या बनेगा, बी सी बनेगा। और आपको शायद यही सिद्ध करना था, आप देखो अपने प्रश्न में करना था या नहीं करना था, तो वही सारी चीज आपके पास यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। तो आपको समझ आ गया करने का तरीका, तो ये है ही आपके पास कैसे करना है आपको कॉपी में, ठीक है। एक चीज मैं यहाँ पर छोटी सी चीज है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बताना चाहूंगी, वो क्या है, देखो मैंने यहाँ डी आर डी एस के बराबर लिख दिया, सी आर सी क्यू के बराबर लिख दिया। अब अगर आप ये भी तो लिख सकते हो डी आर डी एस, ठीक है, और सी क्यू को लिख सकते हो सी आर के बराबर, आगे पीछे भी तो इनको कर सकते हो। तो अगर आप ऐसा कर दोगे ना तो जब आप इनको जोड़ोगे ना लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को, तो ये जुड़ नहीं पाएंगी। क्यों? क्योंकि डी आर के साथ आपको क्या जोड़ना है, सी आर जोड़ना है, तभी तो सी डी बन पाएगा। अब आप डी आर के साथ किसको जोड़ रहे हो, सी क्यू को जोड़ रहे हो। कहाँ है सी क्यू? सी क्यू यहाँ पर है। तो क्या ये मेरा सी डी बन पाया? नहीं बन पाया। तो आप इस चीज का ध्यान रखिएगा, जब आप इनको ऐसे लिखेंगे तो ऐसे लिखना कि दो साइड जुड़ के एक साइड बन जाए, ठीक है ना, दो भुजाएं जुड़ के एक भुजा बन रही हो पूरी, ठीक है। बस ये चीज आप थोड़ा यहाँ पर ध्यान रखना, ठीक है। चलिए उदाहरण होते हैं हमारे खत्म। अब हम किस पे आते हैं, अब हम आते हैं अपने प्रश्न पे जो हमें खुद से करने हैं। तो चलो देखते हैं पहला प्रश्न आपके पास क्या है। पहला तो देखने में आसान सा लग रहा है, क्या है, वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा, एक वृत्त है उसके किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा बनी है, ठीक है। स्पर्श बिंदु से जाने वाली स्पर्श रेखा पर डैश होती है। क्या स्पर्श बिंदु से जाने वाली स्पर्श रेखा पर क्या होती है वो, तो वो लंब होती है, त्रिज्या थी ना वो तो। देखो आपके पास ये एक वृत्त था, ये मैं स्पर्श रेखा दोबारा बनाती हूँ क्योंकि ये मेरी, एक सेकेंड रुको, यहाँ पर हम इसको दोबारा बना देते हैं, एक मिनट, ठीक है। देखो ये मैंने इसको जोड़ दिया, ये ही मेरी स्पर्श बिंदु। तो स्पर्श बिंदु से जाने वाली स्पर्श रेखा पर क्या होती है, यही तो थी त्रिज्या, यही तो जाती थी, और ये क्या होती थी, ये लंब होती थी। तो हम यहाँ क्या लिख देंगे, लंब, इसका मतलब वो लंब होती है, ठीक है। चलो पहला प्रश्न तो हो गया, बहुत ही आसान था। अब हम दूसरा देखते हैं यहीं पर ही, दूसरे में वो हमसे क्या कह रहा है वो देखते हैं। आपसे कह रहे हैं दो संकेंद्रीय वृत्तों, मैंने अभी आपसे स्टार्टिंग में बोला था ये आपको आगे भी मिलने वाला है। कितने बच्चों को ये याद है कि संकेंद्रीय वृत्त मैंने आपको क्या बताया था? जिस जिसको याद है ना मुझे कमेंट बॉक्स में अपने नाम के साथ बताना जरूर कि मैम हमको याद था कि आपने संकेंद्रीय वृत्त हमें क्या बताया था, ठीक है। दो संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं, आपको दो संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्या दे रखी है फाइव सेंटीमीटर और थ्री सेंटीमीटर। बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई आपको ज्ञात करनी है जो छोटे वृत्त की स्पर्श को स्पर्श करती हो, ठीक है। देखो आपके पास दो संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं दे रखी है, मैं बता रही हूँ आपको दोबारा संकेंद्रीय वृत्त होते क्या हैं, लेकिन आप मुझे जरूर बताना कमेंट बॉक्स में कि कितनों को याद था ये, ठीक है। क्या करते हैं, पहले हम आकृति बना लेते हैं फिर इसकी। संकेंद्रीय वृत्त क्या थे भाई हमारे पास, वो थे जिनका केंद्र एक जैसा होता है, समान केंद्र वाले, ठीक है ना। एक मैंने ये बना लिया, आप प्लीज इसको पेंसिल और कंपास से बनाइएगा, ठीक है, तभी आपकी फिगर सही बनेगी और तभी आपको नंबर मिलेंगे। तो ये रहा मेरा केंद्र, ठीक है, अब वो मुझसे कह रहा है कि आपको बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई ज्ञात करनी है। इसका मतलब बड़े वृत्त में एक जीवा है, तभी तो लंबाई ज्ञात हो पाएगी। अब वो कैसी जीवा है? वो ऐसी जीवा है जो छोटा वृत्त है ना, उसको छू के जा रही है। तो चलो फिर पहले हम वही बना लेते हैं यहाँ पर। ये लो, बन गई बड़े वृत्त की जीवा, और छोटे वृत्त को भी छू के जा रही है, स्पर्श करके जा रही है ना। ठीक है, अब आपको ये दे रखी है छोटे वृत्त की त्रिज्या, कितनी दे रखी है? तीन। बड़े वृत्त की त्रिज्या भी आपको दे रखी है, तो मैं बड़े वृत्त की त्रिज्या को ऐसे खींच लेती हूँ। बन गई ना, त्रिज्या ही तो बनी है। त्रिज्या होती क्या है? एक केंद्र पे होना चाहिए एक बिंदु, दूसरा बिंदु वृत्त पे होना चाहिए, तो दोनों पे है, तो लो ये फाइव हो गई। अब मैंने इसको भी जोड़ दिया, ठीक है, इसको एक नाम भी दे दिया मैंने साथ साथ, ओ इसको दिया, ए इसको दिया, बी इसको दिया और एम इसको दे दिया। ठीक है, मुझे क्या बताना है? मुझे इस जो ये जीवा मैंने बनाई है ए बी, इसकी लंबाई बतानी है। सबसे पहली बात तो आप इस आकृति को एक बार समझ लो अच्छे से। देखो जो आपने ये जीवा बनाई है ना बड़े वाले वृत्त की, आप उसे एक बार ध्यान से देखो, वो छोटे वाले वृत्त की स्पर्श रेखा है, है ना स्पर्श रेखा छोटे वाले वृत्त की। और जब ये छोटे वाले वृत्त की स्पर्श रेखा है तो ये स्पर्श बिंदु है एम, और जब ये स्पर्श बिंदु है तो जो ये ओ एम है त्रिज्या, ये इस पे लंब होगी। अभी हमने प्रमेय में किया है, ठीक है ना, समझ में आया आपको? तो इसका मतलब कुछ नहीं है, यहाँ पर आपको ये पहले से ही दे रखा है, बस ढूँढने वाली बात है कि ये जो हमारी जीवा है बड़े वाले वृत्त की, वो छोटे वाले वृत्त की स्पर्श रेखा है, ठीक है ना, और वो उस पर लंब होती है, तो इसका मतलब ये मुझे समकोण दे रखा है। तो चलिए मुझे निकालना क्या है, मुझे ए बी निकालना है। ठीक है, सबसे पहले मैं यहाँ पर लिख लेती हूँ जो जो मुझे लिखना होता है, ठीक है, वो हम लिखते हैं यहाँ पर, क्योंकि अगर आप जो दिया है और जो आपने बनाया है लिखा नहीं तो नंबर कट जाएँगे, ठीक है ना। तो दो संकेंद्रीय वृत्त, दो ही वृत्त बनाए ना मैंने, ठीक है, जिसका केंद्र क्या है मेरे पास यहाँ पर ओ है, ठीक है, तो सब चीज मैं यहाँ लिख देती हूँ, जिसका केंद्र ओ है, ठीक है ना। और बड़े वृत्त की मैंने जीवा क्या मानी है, बड़े वृत्त की जीवा क्या मानी है मैंने, ए बी। वो छोटे वाले वृत्त की क्या है, उसकी स्पर्श रेखा है वो, ठीक है, जो छोटे वृत्त की क्या है, छोटे वृत्त को बिंदु एम पर प्रतिच्छेद कर रही है, ठीक है ना, एम पर प्रतिच्छेद करती है। इसका मतलब वो क्या है मेरे पास? ए बी, छोटे वाले जीवा, छोटे वाले उसके लिए क्या है वृत्त के लिए? वो उसकी स्पर्श रेखा है, ठीक है। अब मेरे को यहाँ पर ओ ए दे रखा है आपका फाइव सेंटीमीटर, ठीक है, और एक चीज और दे रखी है ओ एम, वो मुझे दे रखी है थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। अब मुझको पता है कि जो मेरा ओ एम है वो लंब है ए बी पर, ठीक है ना। तो अगर मैं यहाँ पर अपनी पाइथागोरस प्रमेय लगाऊं, किसमें लगाऊं अपनी पाइथागोरस प्रमेय, कौन से त्रिभुज में? मैं लगा रही हूँ ए ओ एम में लगा सकती हूँ क्योंकि ये मेरा समकोण त्रिभुज है, है नहीं है। तो इसमें जब मैं पाइथागोरस प्रमेय लगाऊंगी तो आएगा O A square is equals to A M square plus O M square. O A square, O A मुझे पता है तो फाइव का स्क्वायर, ए एम तो मुझे पता ही नहीं है, वो मैंने ऐसे ही रहने दिया। ओ एम का स्क्वायर मुझे थ्री पता है, तो फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव हो गया, ए एम मुझे नहीं पता, मैंने ऐसे ही रहने दिया, थ्री थ्री जो नाइन हो गया, ठीक है। अब आगे वाली स्लाइड पे करते हैं हम इसको थोड़ा सा। तो कैसे आएगा, तो आएगा ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन, यही आएगा ना, और बराबर में क्या आएगा ए एम स्क्वायर। यहाँ से मेरा ए एम स्क्वायर निकल गया सिक्सटीन, तो ए एम कितना आ गया मेरा, वो आ गया मेरा फोर सेंटीमीटर। लेकिन मुझे ए एम नहीं बताना, मुझको ए बी बताना है, ए बी बताना है ना मुझको। अब मैं ए बी कैसे बताऊं, तो देखो ए बी है क्या, जब ये आपके पास लंब है तो इसका मतलब ए एम जो है वो एम बी के बराबर होगा, होगा नहीं होगा। तो अब मेरा ए एम आ गया, तो मेरा ए बी कैसे आएगा, ए बी है क्या मेरे पास, वो मेरे पास A M plus M B तो है, और ए एम फोर है तो एम बी भी फोर होगा। क्यों भाई, क्योंकि ए एम जो है वो मेरा एम बी के बराबर होगा। ऐसा क्यों होगा, क्योंकि जो मेरा ओ एम है वो लंब है किसके, ए बी के, ठीक है। तो लो मेरा यहाँ से ए बी निकल के आ गया, ए बी कितना आ गया मेरा एट सेंटीमीटर। तो मुझे जीवा की लंबाई तो निकालनी थी, निकालनी थी ना जीवा की लंबाई, ठीक है। तो जीवा की लंबाई कितनी आ गई मेरे पास, तो जीवा की लंबाई मेरे पास यहाँ पर आ गई एट सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये था मेरा दूसरा प्रश्न। चलिए आज की क्लास का और आज की वर्कशीट का हम आखिरी प्रश्न करते हैं, प्रश्न तीन। प्रश्न तीन में आपसे कह रहा है यदि एक बिंदु P से O केंद्र वाली किसी वृत्त पर PA PB स्पर्श रेखाएं परस्पर 80 डिग्री के कोण पर झुकी हो, ठीक है, तो कोण POA बराबर है। ये MCQ है, आपको एक पे टिक करना है, लेकिन उसके लिए हमें तो पूरा ही हल करना पड़ेगा, हमें ऐसे तो पता नहीं चलने वाला ये। चलिए पहले हम क्या करते हैं, एक वृत्त बना लेते हैं। आपको किससे बनाना है ये वृत्त, आपको ये वृत्त बनाना है पेंसिल और कंपास से, ठीक है। इस पे मैंने एक केंद्र भी बना लिया, एक बिंदु मेरे पास बाहर कह रहा था, मैंने वो भी ले ली। इससे दो स्पर्श रेखाएं बनी हुई हैं, तो चलो मैं वो भी बना देती हूँ, इससे दो स्पर्श रेखाएं।
ठीक है, पी ए पी बी पहले से ही उन्होंने नाम दे रखा है तो मुझे यही देना पड़ेगा, मैं चेंज इसको नहीं कर सकती हूँ। ठीक है, अब मुझसे कह रहा है परस्पर 80 डिग्री के कोण पर झुकी हूँ, तो इसका मतलब आपको क्या दे रखा है, इसका मतलब है आपको जो ये है ए पी और जो यहाँ पर लिखेंगे हम ओ, ठीक है, ये पूरा ए पी बी ये पूरा आपको 80 डिग्री दे रखा है। कौन सा, ये वाला पूरा। ठीक है, मैं इसको थोड़ा डार्क कर देती हूँ कहीं आपको दिखे ना। ठीक है ना, तो मुझे क्या दिया है, मुझको दिया है एंगल ए पी बी, वो मुझको दे रखा है 80 डिग्री। ठीक है, अब आप ध्यान से देखो ये और ये, तो ये दोनों तो मेरे 90 डिग्री के हैं, है ना, 90 डिग्री। ऐसा क्यों? क्योंकि जो मेरा ओ ए है वो मेरा लंब है किस पे, ए पी पर। ओ ए मेरी त्रिज्या है और ए पी मेरी स्पर्श रेखा है। तो मैंने अभी एक प्रमेय की थी कि जो मेरी त्रिज्या होती है वो स्पर्श रेखा पे लंब होती है। उसी तरीके से ओ बी मेरी त्रिज्या है और बी पी मेरी क्या है, स्पर्श रेखा। तो ओ बी किस पे लंब होगी, बी पी पे। ये मेरी प्रमेय थी, ठीक है ना। तो ये तो मुझे पता चल गया। अब अब हम क्या करेंगे, जब ये मेरी लंब है और ये तो पहले से ही कह रहा है इस पे झुका है, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, इन दोनों त्रिभुज को क्या करूं मैं, इन दोनों त्रिभुज को, इन दोनों त्रिभुज में क्या निकालूं, कैसे निकालूं अब मैं इसको, आप ये सोचो। अगर मैं इस त्रिभुज को देखूं ए ओ पी को, ठीक है, तो मुझको ये वाला पूरा कोण निकालना है, ये पूरा, तो ये कितना होगा, अगर मुझे ये मिल जाए तो मैं आसानी से ये वाला कोण निकाल सकती हूँ, निकाल सकती हूँ ना। पर मैं ये कैसे निकालूं, तो सबसे पहले मैं क्या करती हूँ, इन दोनों त्रिभुज को सर्वांगसम कर देती हूँ। कर सकती हूँ इन दोनों त्रिभुज को सर्वांगसम। तो देखो क्या लिखेंगे, कौन सा त्रिभुज ले रही हूँ, एक मैं ले रही हूँ ओ ए पी, ठीक है, और, और दूसरा त्रिभुज कौन सा ले रही हूँ मैं, यहाँ पर त्रिभुज ले रही हूँ ओ बी पी, ठीक है, नहीं ठीक है। सबसे पहली बात ओ पी ओ पी ये दोनों में कॉमन है मेरे पास, ठीक है, तो ये दोनों में कॉमन लिख देंगे हम। उसके बाद वो आपसे कह रहा है यहाँ पर कि और क्या आप ले सकते हो, आपको पता है ओ ए जो है वो ओ बी के बराबर है, ठीक है ना। और क्यों है ये बराबर, क्योंकि ये दोनों जो है मेरी त्रिज्याएं इस वृत्त की, और वृत्त की जो है वो सारी त्रिज्याएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं, ठीक है। उसके बाद एक और चीज चाहिए, तो कोण ओ ए पी जो है वो बराबर होगा कोण ओ बी पी के, क्यों, क्योंकि ये मेरे पास 90 डिग्री का है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, ये हमारे सर्वांगसम हो गए, हो गए ना सर्वांगसम, ठीक है ना। मेरे को तीनों चीजें मिल गई, लेकिन मेरे को यहाँ पर लिखना भी तो पड़ेगा कि मैंने ये क्यों लिया, ओपी ओपी क्या था मेरा, ये ये मेरा उभयनिष्ठ था, तो मैं यहाँ पर इसको भी उभयनिष्ठ लिख देती हूँ, ठीक है। तो मैंने ये लिख दिया यहाँ पर उभयनिष्ठ। उसी तरीके से ये क्या था मेरे पास, त्रिज्या थी, थी ना, तो एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हैं तो वही लिख देते हैं, एक ही।
ठीक है, एक सेकेंड, यहाँ पर लिखते हैं हम एक ही वृत्त की, ठीक है, एक ही वृत्त की त्रिज्याएं। चलो ये तो मुझे तीनों चीजें तो मुझको यहाँ पर मिल गई, ठीक है। इसका मतलब मेरा जो त्रिभुज है ओ ए पी वो क्या है, वो मेरा सर्वांगसम है कौन से त्रिभुज के, ओ बी पी के, और कौन सी कसौटी से, आर एच एस की कसौटी से, ठीक है। ये मेरे 90 डिग्री थे, मैंने वो भी लिख दिए, ठीक है ना। यहाँ पर मैं एक और चीज लिखना चाहूंगी, ये मुझे दिया था, ठीक है, तो मैं इसको यहाँ पर लिखना चाहूंगी कि आप भी लिख देना कि आपका गलत ना हो जाए यहाँ पर, ठीक है। जो मेरा ओ ए है ना वो लंब है किस पे, ए पी पे, और जो मेरा ओ बी है ना वो लंब है किस पे, बी पी पे, ठीक है। तो ये आप इसके बाद यहाँ पर इसको जरूर लिख देना। चलो अब मुझे ये पता चल गया ये दोनों त्रिभुज जो हैं ये मेरे सर्वांगसम है। इसका मतलब जो मेरा ये कोण आया, कौन सा कोण, कौन से कोण की अब मैं यहाँ पर बात करूं, जो मुझे दिया हुआ था, ठीक है। तो अब इसका मतलब मैं आगे वाली स्लाइड पे आपको समझाती हूँ। अब इसका मतलब जो है मेरा जो ये वाला कोण है आपके पास ये दे रखा है, कौन सा, ए पी बी, तो ए पी बी ये मुझे 80 डिग्री दे रखा था, दे रखा था ना। अब मैं इसको आधा आधा बांट सकती हूँ क्योंकि मेरे वो दोनों त्रिभुज तो सर्वांगसम है, तो इसका मतलब मेरा एंगल ए पी ओ मैं यहाँ से निकाल सकती हूँ एट्टी बाय टू करके, तो वो आ गया मेरा 40 डिग्री। अब आप यहाँ ध्यान से एक बार देखो अपनी आकृति में, ये आपको 40 मिल गया, ये आपके पास पहले से ही 90 है, तो क्या आप ये वाला कोण निकाल सकते हो? बिल्कुल, त्रिभुज की तीनों कोणों का क्या योग होता है, 180 होता ही नहीं होता। तो चलो फिर आप ए ओ पी में लगा दो यही, तो त्रिभुज ए ओ पी की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या क्या लगाऊं ए ओ पी में, तो एक तो मेरे पास है एंगल ए पी ओ, ठीक है, दूसरा एंगल मेरे पास था यहाँ पर पी ओ ए, और तीसरा एंगल मेरे पास ए ही था, वो मेरे पास 180 आएगा। ये मेरे को 40 पता है, ये तो मुझको पता ही नहीं है, ठीक है ना। आप इसको ये भी लिख सकते हो ओ ए पी, ये मेरे को कितना पता है, 90 पता है, ठीक है। यहाँ से आपका एंगल पी ओ ए निकल के आ गया, कितना आया, 180 में से 90 माइनस कर दो और 40 भी माइनस कर दो, तो वो आपका कितना आ गया यहाँ पर, जब आप इसको माइनस करोगे तो वो आपका आ गया 50। आपको निकालना क्या था, एक बार वापसी आ जाओ अपने प्रश्न में, आपको शायद पी ओ ए ही तो निकालना था 50, तो इसका मतलब पी ओ ए ये।
ये आपका निकल गया पचास और आपको यही निकालना था। अब आपको क्या पूरा निकालो तो पूरा निकालने के लिए क्या करोगे, उसको डबल कर दो, पचास को डबल कर दो तो सौ हो जाएगा। तो लेकिन फिलहाल हमसे क्वेश्चन में पी ओ ए ही पूछा है, तो पी ओ ए मेरा यहाँ पर निकल गया है पचास डिग्री, ठीक है। तो इसका आंसर आ गया मेरे पास ए, ठीक है। तो ये था हमारे पास तीसरा प्रश्न। वर्कशीट थोड़ी बड़ी जरूर थी लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट वर्कशीट है, ठीक है। तो वर्कशीट नंबर 44 हमारी कंप्लीट होती है। वर्कशीट नंबर 45 हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है ना। वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you.